अरे तुम मेरे साथ तो चलो दर क्यों है पता है ये तुम्हारे लिए है दोस्तों इसमें लिखा है आप सब सुनियों की पार्टी में जरूर आईएगा ये इसकी बर्दे पार्टी का इंविटेशन है अच्छा तो तुम्हारा बर्दे आने वाला है अरे बाद सुनियों क्या ये बात सच है शितुका ने बिल्कुर सभी कहा है और पता है इस बार मेरे बर्दे पर तुम्हें ऐसे चीज़े खाने को मिलेंगी जो पहले कभी नहीं खाई होंगी अरे मेरे मुँँ में तो पानी आ गया मैं पकाऊंगा हां हां जरूर आना और हां बेना जिफ्स लिए मत आना सुनियों की बर्दे पार्टी तुम्हें तक खुश होना चाहिए कि तुम्हें उसने अपनी बर्दे पार्टी में बुलाया है नोबता मैं खुश नहीं हूँ मैं इस बार नहीं जाना चाहता था लेकिन ऐसा क्यों पार्टी में तोफा ले जाना पड़ता है मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं क्या लेकर जाओं मैं अब क्या करूंगा डोरे मॉन तुम चाहे कुछ भी दो लेकिन बस खुशी से दो नोबता तुम मेरा सबसे फेवरेट खेलाना है तुम्हें जरूर अच्छा लगेगा सुनियों यह यकीन के साथ कहा सकता हूँ फिर तो मैं इसे सजा कर रखूंगा बता अपने कलेक्शन में उसे कहा रखूं यहां रखता हूँ मुझे एक नई गेम चाहिए डोरेमन मैं सारी कि सारी नई गेम स्खेल चुका हूँ अब मैं करूं तो करूं क्या एक खड़ी कैसी रहेगी यह देखो मेरी कमाल की खड़ी तो कॉमिक बुक्स कैसी रहेगी मुझ Google चाहिए फोन आया है मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा मुझे भी समझ नहीं आना उसे किस तरह का गिफत पसंद आयेगा काश हम ये पता लगा पाते शिजुका तुमने मुझे देख लिया तुम दोलोंने कुछ चुना क्या अरे नहीं वाँ तुम तीनों तो साथ में ही हो हाँ डोरेमोन प्लीज हमारी मदद करो ना हम किसी भी तरह सोच नहीं पा रहे कि सुनियों को क्या गिम्टे इसकी वज़े से मुझे रात को नीन भी नहीं आ रही है डोरेमोन हमारी मदद करो ना किसी के बारे में पूरी इंफॉमेशन मिल सकते हैं और उससे हम किसी के बारे में सब को जान सकते हैं चलो, अब सवाल पूछते हैं तुम्हें क्या तोफ़ा चाहिए? मुझे तोफ़े में एक अपनी यॉर्ट चाहिए, बहुत बड़ी वाली और एक क्रू चाहिए, जो मेरी सारी बात इमाना करे जिससे मैं जो काहूं मेरा काम हो जाए ये क्रू क्या होता है डोरे मॉन? ऐसे लोग जो इसका हर काम करें सुनो नौबिता, चलो जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, जल्दी काम करो कर रहा हूँ, कैप्टेन सुनो चियान, बत बरबाद मत करो जी अच्छा, मैं करता हूँ सुनियो पाहर आओ, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा, समझे तो इसके अंदर से कैसे पिटाई कर सकते हैं अगर ऐसा है जो तुम्हें अपने बरदे पर चाहिए कोई और चीज, ऐसी कोई भी चीज नहीं है क्योंकि सब चीजे मेरे पैरेट्स दिला देते हैं अगर ऐसा है दोस्तों, तो हम सुनियो को क्या गिफ दे सकते हैं शायद हम दिल से कुछ चीज देंगे तो उसे जरूर अच्छी लगेगी नहीं, नहीं, कुछ नहीं का तुम सब का स्वागत है दोस्तों अच्छा हुआ कि तुम लोग सुनियो के बरदे पर आए, इधर आओ देखो तुम्हारे खाने के लिए यहां बहुत कुछ है चलो, शुरू हो जाओ शुरू करते हैं सुनियो, यह क्या है, यह तो बताओ यह दरासल यह तो मैंने बाहर से मंगवाया है ममा, आप जाइए यहां से, मैं आपने दोस्तों को सब कुछ खुद बता सकता हूँ आइ लव यू मममा आइ लव यू टू देखो यह सारी डिशिस, बहुत ही स्पेशल है, तो मज़रो यहां पर जितनी भी डिशिस हैं, बहुत ही खास हैं दोस्तों जैसे कि यह जूस ही ले लो, इसे हमने प्रांच से मंगाया है तो नियों क्या मैं केक लिया हूँ बेटा मैं अपने काम करनूँगा करते हैं, हैपी बर्टे तुमारा शुक्रिया दोस्तों, तुम सब यहां पर आए, मुझे बहुत अच्छा लगा जितना चाहो उतना खा सकते हो मैं तो जम कर खाऊंगा हाँ हाँ हाँ, दोस्तों, खूब खाओ यह सब कुछ तुमारे लिए ही बनवाया है मैंने पेट भर के खाना अरे हाँ, याद आया, हमने तो सुनियों कोई गिफ्ट दिया ही नहीं हेई नोविता, पहले तुम अपना गिफ्ट दो पहले मैं? यह मेरी तरफ से है सुनियो, खास तुमारे लिए शुक्रिया, इसके अंदर क्या है? यह क्या चीज है? यह एक बिगी बैंक है मैं चाहता हूँ तुम इसमें पैसे जमा करके यह अपने लिए खुक्सूरत सी बोट खरीद है पर मेरे पास पहले ही एक बोट है चलो, मैं तुमें कुछ दिखाता हूँ दोस्तो सुनियो, तुम कहा चाह रहे हो ममा, जरा भी आता हूँ सुने कीची ने मेरे लिए यह मनी बॉक्स बनाया है जरा इसको देखो कितना कमाल का है यह अच्छी टेकनीक है तुमारा मतलब टेकनोलोजी क्यों दोस्तो है ना कमाल की चीज अच्छा, अब अगला गिफ्ट मुझे कौन देने वाला है सुनियो, यह गिफ्ट मेरी तरब से तुमारे लिए तुमारा शुक्रिया अरे वाई, यह तो कुक्स है ना क्या तुम कुकीज कहना चाहते हो इनकी खुश्बु दुला जवाब है क्या बात है चलो तुम्हे पसंद तो आया दरसल आम तोर पर मैं जो कुकीज खाता हूँ वो बहुत महेंगी आती है और इस तरह की सस्ती कुकीज मुझे बहुत कम मिलती है खाने के लिए अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें अपनी बाली कुकीज खिला सकता हूँ चलो अब अगला गिप्ट खोलते हैं ये रहा ये है मेरी तरफ से तुम्हारा गिप्ट ठीक है ये लो ये कैसी टिकट है और इसका मैं करूंगा क्या देखो जब भी मुझे तुम पर गुस्सा आया और मैं तुम्हें बीटने वाला होँगा तुम मुझे ये टिकट दिखा सकते हो इसको देखते ही मैं मुस्कुराने लगूंगा दोस्त तो फिर क्या तुम मुझे जियां तुम बहुत मोटे हो समझें क्या कहा तुमने अभी अरे वाँ ये तो काम कर रहा है चलो और पोसिच करते हैं देखते हैं आप क्या होगा मैं वापस घर जा रहा हूँ समझे इसनी शिकायत करने की बजाए तुम्हें पार्टी को इंजॉय करना चाहिए दोस्तों सुन्यों को अपने आप एहसास हो जाएगा तो हमें भी तो बुरा लगा है मुझे लगता है वो अकेला पन महसूस करता है हाँ मुझे भी यह लगता है वो तो अकेले ही अपनी बढ़्डे पार्टी मना रहा होगा सुन्यों तो बहुत उदाथ लग रहा है शायद उन सबको अच्छा खाना खाने की आदत नहीं है इसलिए वो लोग यहां से चले गए देखा तुमने यह अभी भी हमारा ही मजा कोड़ा रहा है मैं अब कभी सुन्यों की पार्टी में नहीं जाऊंगा मुझे उनके जाने से फर्क नहीं बढ़ता मैं तो पूरा मजा करने वाला हूँ पता नहीं यह लोग अपने आपको समझते क्या है अगर वो यहां पर होते तो उने कितना मजा आता सुन्यों सच में बहुत उजाथ लग रहा है चलो हम बापस चले लेकिन तुम जानती हो ना हम वहां गए वो फिर हमारा मजा कोड़ाएगा जी आन्ने सही कहा फिर भी हम सब उसके दोस्त हैं ना ठीक है मैं वैसे भी बहुत भूका हूँ अभी भी हाँ तुम वापस आ गए सच्छो हैपी बोस्ते मैं भी तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ तुम्हें क्या चाहिए बताओ मुझे अपना एक सपना सच करना है जब तुम सब यहां से चले गए थे तो तुम सब के बिना मुझे बहुत बुरा लग रहा था सच में अच्छा हुआ हम वापस आ गए मेरा सपना ये है कि एक दिन मैं भी आम आदमी की तरह अपनी जिन्दिगी गुजारना चाहता हूँ क्या तुम मेरा सपना पूरा करोगे क्या ये सपना इसलिए क्योंकि मैं भी जानना चाहता हूँ कि तुम अपनी जिन्दिगी कैसे गुजारते हो तो मैंने सोचा कि यही सपना सही रहेगा डोरेमॉन इसका सपना पूरा कर दो रेमों मेरा सपना हुआ रस हो जाएगा मजा आएगा हां ठीक है मैं जानना चाहता हूं हां आते हूं हलो सुनियो बेटा तुम कहा पर हो तुम्हें पाटोर उसके हुमारे डायर की कंपनी पगा हुए अरे वाह अब हमें ये घर छोड़ कर कहीं और रहने के लिए जाना पड़ेगा किया अरे पाट समय नहीं है हुए जर्दी से अपना समान पैक करना होगा क्या इसके परिवार का सारा पैसा सच में खत्म हो गया है वैसे पता नहीं सुनियो रहे गहां बिना पैसों के तो वो किसी होटल में भी नहीं रह सकता ना तुम उसकी चिसा मत कर अधर मुझे नहीं लगता कि सुन्यों बिना पैसों के रहे पाएगा शजू का सुन्यों बेटा देखो देर मत करो हाँ ममा आ गया मैं तुम अपने साथ क्या ले जा रहे हो यह मेरे गेम है और कुछ सीडीज है इन्हीं है जो तो इन्हें ले जाना पेकार है अच्छा कि यह समान कुछ जादा है हो गया सब कर दो कर अधां थे कि यह सब इतनी अचानक हो गया अब क्या करो देखो ऐसे समय में हमें एक दूसरे कर सार देना चाहिए उदाज पतो मामा देखे मैं तयार हो गया ये ड्रेस देखो हमारे पास यह बिजली नहीं है अगर खाना खाना है तो तुम्हें पहले आग जलानी पड़ेगी इसका समय करो ये डाट ने आग जलाने के लिए बनाया है अब से आग जलाना तुम्हारा काम है सुनियो सही तरीके से करना चलो मैं शिकार के लिए निकलता हूँ तुम सब अपना ख्याल लगना ठीक है आने के लिए कुछ अच्छा लेकर आईएगा हमें तुम्हारी मदद भी चाहिए होगी अपना ध्यान रखिएगा चलो अब तुम आख जलाने की कोशिश करो मैं थोड़ा तेयार होकर आती हूँ भला इस चीज से कोई आख कैसे ज़रा सकता है कुछिश करके देखा हमूँ चल जा चल जा चल जा मैं तक रहा ममा क्या हमारे पाँ स्लाइडर नहीं है हमारे पाँ यह सब कुछ भी नहीं लगता है इन्हें अच्छा लग दा इसके साथ तहीव हुआ मैं जा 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 जाज जा जला जा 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 जो डिस में है कि यह देखिए लगता है सुन्यों को बहुत अच्छा लग रहा है लगतो रहा है क्या बात कर रहे हो इसने तो सिर्फ आग ही जलाई है ठीक है आज के लिए इतना काफी है चलो चलो ना चलो ना हाईा रहा हाँ चलो अपक्र बनाता हूँ हाँ जारों साल बाट जभ है किसी को मिलेगी तभ यह बहुत है कि रि경 की हाँ यिष पिंपिंटिंग देखे लोगो को लगे गाँ जैसे यी पिंटिंग आदी मानम ने बनाई है हर् हाँ हुआ है इस चीज़ें हर एक इंजान को बहुत ही ज्यादा पसंद आती हैं ऐसा नजारा हर किसी को देखने को नहीं मिलता हम सच-पुछ बहुत ही किसमत वाले हैं तो आप खाने हैं आप खेत पर जा रहे हैं यह लीजी आपका खाना ठीक है मैं चलता हुआ जियान से जाएगा और मैं भी अपने काम पर चलता हुआ लो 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 देखो यह लोग इस तरह के महल में भी कितने जादा कुछ लग रहे हैं मुझे इनके पास जाना है वैसे मन तो मेरा भी है जाने को क्या कहते हो जियान ठीक है अगर तुम सबका मन है तो मैं भी चलूँगा क्या सुनियों का घर यहीं है शायद यहीं जगा है वो देखो वो रही उनकी ने प्लेट दोस्तों मेरे नए गर में तुम सबका स्वागत है चलो चलो आब अंदर आ जाओ यहाँ पर मैं अपनी बोट्रे की होई है मैं फेसे तुम्हें यह दे देता हूँ पहले तुम्हें अच्छा नहीं लगा था लेकिन अब तुम्हें यह अच्छा लगेगा सुनियों मेरे पास एक मनी बॉक्स है, मैं उसे अभी लेकर आता क्यों, कैसा लगा मेरा मनी बॉक्स? जा तुम इसमें प्रैसे जबाब करोगे? हाँ, इसे सुने कीची ने पहाडी लख्रियों से खास मेरे लिए बनाया है, दोस्तों, क्यों है ना खास? क्यों है ना ये कमाल का? शायद तुम्हें इस बार मेरी कुकीज अच्छी लगे सुनियों, ये कुकीज तुम्हें सच में बहुत तेस्टी लगेंगी कुकीज से याद आया, मैं अभी यादा हूँ पता है ये कुकीज मम्मा ने बनाई है, ये ताजे दूद से बनाई गई है, इसको खुद मम्मा ने अपने हाथों से बनाया है, इसमें कुछ भी मिलावट नहीं है ऐसी कुकीज तुम्हें दुनिया में कहीं भी नहीं मिलेंगी दोस्तों, लोग खा कर देखो मैं जानता हूँ, तुम वही टिकट लेकर आये होगे जियान, मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ, जरा इस पेपर को एक बार देखो, ये दुनिया का सबसे अच्छा पेपर है, और इसको पूरी तना से बिना क्यामिकल के बनाया गया है, जरा ये देखो, इसको हमारे घर मे नहीं बनाया गया है, पता है मेरे डाट अभी भी ये पेपर बना रहे है, चलो तुम्हें दिखाता हूँ, डाट सुनिये, हम लोग आ रहे हैं, लाला, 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 जियान, अगली बार जब भी तुम टिकट बनाओगे तो इसी पेपर से बनाना, हां, मैं जा रह हूँ, मैं जा रहे हूँ, जा रहे हो, लेकिन कहां जा रहे हो, तुम सब अब क्यो नाराज हो गए, अरे मैंने पार्टी नहीं दी है अभी तक, सुनो वापस आओ, दोस्तों, कहां जा रहे हो, लीज वापस आजाओ, ऐसा मत करो मेरे साथ, मत जाओ, हाहु, हैलु सब अरे, तो यहां पर दुबारा वापस आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों मुझे अब समझ में आ चुका है कि मेरी गलती क्या है प्लीज मुझे माप कर दो दोस्तों दुबारा ऐसा कभी नहीं होगा मुझे समझ आना चाहिए था कि तुम्हें यही सब चाहिए इसलिए मैं खास तुम्हारे लिए यह सब लाया हूँ यह सब मेरे डाट की कंपनी में बना है जाओ रख लो तुम भी का याद करोगे दोस्तों हाँ हाँ तुम लोग इलट समझ रहे हो दोस्तों मेरा वह मतलब नहीं था ऐसा मत करो प्लीज ऐसा नहीं है प्टेशेनेगे, पॉपाइब दिले टेनके लो खबी देखता झाल झाल